12.4 शक्ति, पावर। रमेश एवं राखी के घर पर पानी की टंकी समान आकृति और ऊंचाई की है। दोनों ही अपनी टंकी में पानी चढ़ाने के लिए विद्युत मोटर का प्रयोग करते हैं। राखी के घर की पानी की टंकी रमेश की पानी की टंकी से जल्दी भर जाती है। इसके पीछे क्या कारण हो सकता है? कभी-कभी हम देखते हैं कि हमारे घर के ग्राइंडर चक्की में एक किलोग्राम दाल को पीसने में पड़ोसी के ग्राइंडर से ज़्यादा समय लगता है। ऐसा क्यों? क्या इनमें कुल किया गया कार्य अलग-अलग है या मोटर व ग्राइंडर की कार्य करने की क्षमता अलग-अलग है? समान कार्य को करने में अलग-अलग मशीनों को लगने वाले समय में अंतर हो सकता है, अर्थात इनके कार्य करने की दर अलग-अलग है। कार्य करने की दर को शक्ति कहते हैं। हम मोटर बाइक, मोटर कार, विद्युत पंप, विद्युत बल्ब, ट्यूबलाइट, आरा मशीन, चारा काटने की मशीन, ट्रैक्टर जैसी मशीनों की शक्ति के बारे में बात करते हैं। इनकी शक्ति यह दर्शाती है कि ये कितनी तेज़ी से ऊर्जा में परिवर्तन अर्थात कार्य करते हैं। कार्य करने की दर या ऊर्जा रूपांतरण की दर को शक्ति कहते हैं। इसे गणितीय रूप में ऐसे लिखेंगे। यदि कोई व्यक्ति टी समय में W कार्य करता है तो शक्ति बराबर कार्य बटे समय P is equal to W by T। शक्ति की इकाई मात्रक वाट W है। यदि कोई व्यक्ति एक सेकंड में एक जूल कार्य करता है तो ऊर्जा उपयोग की दर एक जूल पर सेकंड होगी तथा शक्ति वन डब्ल्यू होगी, अर्थात एक वाट बराबर एक जूल प्रति सेकंड या one W is equal to one joule per second. ज़्यादा शक्ति हो तो उसे हम किलोवाट में नापते हैं। एक किलोवाट बराबर एक हज़ार watt. One K W is equal to one thousand W या वन थाउज़ेंड जूल पर सेकेंड। यदि हमें पता करना हो कि किसी मशीन में कितनी ऊर्जा खर्च हुई है तो हमें देखना होगा कि उसकी शक्ति कितनी होगी और वह कितने समय तक कार्य कर रही है। उपयोग की गई ऊर्जा P is equal to W by T से W is equal to P into T। यदि P is equal to one K W तथा T is equal to one H हो तो उपयोग में ली गई ऊर्जा वन के डब्ल्यू एच होगी, अर्थात वन के डब्ल्यू एच एक किलोवाट घंटा ऊर्जा की वह मात्रा है जो वन के डब्ल्यू के किसी स्रोत को एक घंटे तक उपयोग करने में व्यय होगी। घरों में, उद्योगों में तथा व्यावसायिक संस्थानों में व्यय होने वाली ऊर्जा को प्रायः किलोवाट घंटा के डब्ल्यू एच में व्यक्त करते हैं। उदाहरण के लिए एक महीने में उपयोग की गई विद्युत ऊर्जा को यूनिट के रूप में व्यक्त करते हैं। यहाँ एक यूनिट का अर्थ है one K W H. One K W H is equal to one K W into one H is equal to one thousand W into thirty six hundred second is equal to thirty six lakh joule is equal to three point six into ten raise power six joule. प्रश्न, शक्ति किसे कहते हैं? एक वाट शक्ति को परिभाषित करें। यदि एक बल्ब 990 जूल विद्युत ऊर्जा 10 सेकंड में व्यय करता है तो इसकी शक्ति कितनी है?